स्वागत है नए वीडियो में। दोस्तों आप लोग का स्वागत है इस वीडियो में और गणतंत्र दिवस से आपको लोगों की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो दोस्तों अभी तीन वैकेंसी न्यूली आया हुआ है और इन तीनों वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। अगर आप लोग कॉम्पिटिशन तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको इसके बारे में जानना चाहिए। दोस्तों इसमें पहला जो वैकेंसी है वो INTELLIGENCE BUREAU की है, जिसमें बेसिकली जो जो khufiya vibhag है भारत सरकार की, उसकी वैकेंसी आई हुई है। और दोस्तों दूसरी वैकेंसी है सीआरपीएफ की, जो कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की वैकेंसी होती है, जो कि बहुत अच्छी होती है। अगर आप देश के लिए कुछ करना चाहते हैं और देश की सेवा करना चाहते हो तो दिस इज़ बेस्ट जॉब। और एक दोस्तों वैकेंसी आई हुई है आई हुई है SSC MTS की। तो दोस्तों तीन वैकेंसी बेसिकली अभी आई हुई है और इसके डेट्स अभी अनाउंस हो चुके हैं। तो अगर आप इसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप अप्लाई कीजिए। और मैं आपको तीनों के इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए अप्लाई करने के लिए। तो इसको ध्यान से देखिए दोस्तों, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली ऑल द बेस्ट, आप इसमें अप्लाई कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों बात करते हैं हम लोग पहले पहले बात करते हैं हम लोग इसमें जो पहली वैकेंसी आई है वो है आपकी जो पहली वैकेंसी दोस्तों आ रही है वो देखिए आप ध्यान से। ये दोस्तों वैकेंसी है SSC जो कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, जो कि नॉन टेक्निकल और सीबीआईसी, और ये आपकी वैकेंसी आई हुई है जो कि एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है आपका 18 जनवरी से और ये ख़त्म होगा आपका 17 फरवरी को, ठीक है, 11 पीएम तक। तो 17 फरवरी के बीच में एक एग्ज़ाम अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो दोस्तों इसमें जो आपको फ़ी पे करना है वो आपको नाइनटीन फरवरी से पहले आपको फ़ीस को जमा कर देना है। फ़ीस की कोई ख़ास ज़्यादा नहीं है। इसमें आपको जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए हंड्रेड रुपीज़ चाहिए होते हैं और एसटी एससी के लिए इसमें ज़ीरो रुपीज़ है, मतलब आपको इसमें पे नहीं करना होता है, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों अगर इसकी बात करें तो मिनिमम एज इसके लिए एटीन ईयर्स दे रखा है और मैक्सिमम एज 25 टू 27 ईयर्स इसके एज है, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों अगर इसकी बात करें तो इसमें जो सीट्स हैं वो नॉन टीचिंग नॉन टेक्निकल के लिए एमटीएस के लिए तकरीबन 11,994 है, जो कि बहुत ज़्यादा है। और अगर आप टेंथ पास हैं और किसी भी बोर्ड और रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप अप्लाई कर सकते हैं, ये टेंथ बेसिस पे है। दोस्तों सेकेंड चीज़ ये है इसका आ, कि आपका जो इसमें अगर आपका एज अगर एटीन जुलाई 2023 और टू सेवनटीन जुलाई तक आपका जो एज है, जो भी मेंशन एज है, उसमें अगर आपका एज आपका अगर आ, सही है तो अप्लाई कर सकते हैं आप, ठीक है। इसमें दोस्तों कुछ क्वालिफिकेशन देख लीजिए आप। इसमें एमटीएस के लिए इसमें हवलदार का ही पोस्ट है, 529 हवलदार का पोस्ट है, जो कि क्लास टेन लेवल पे है और चाहे तो वॉकिंग आपको आनी चाहिए। मेल के लिए 1600 मीटर की दौड़ है 15 मिनट में और फीमेल के लिए वन किलोमीटर की दौड़ है जो कि ट्वेंटी मिनट में है, ठीक है। हाइट जो है मेल के लिए 157 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 152 सेंटीमीटर चाहिए और चेस्ट साइज जो है वो 81 टू 86 सेंटीमीटर चाहिए फॉर मेल, ओके। दोस्तों आगे जो दोस्तों इसमें इंफॉर्मेशन है वो ये निकल के आ रही है कि इसमें अगला जो पोस्ट है दोस्तों वो है सीआरपीएफ की, जो बता रहा था मैं आपको। तो सीआरपीएफ में दोस्तों ध्यान से देखेंगे तो इसका जो एप्लीकेशन है वो चार जनवरी को शुरू हुआ और लास्ट डेट इसकी थर्टी फर्स्ट जनवरी को है, जो कि अब सिक्स डेज में सिर्फ रह गए हैं, ठीक है। तो आपको फ़ी पेमेंट थर्टी फर्स्ट से पहले ही कर लेना है। इसमें भी हंड्रेड रुपीज़ फीस है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, बाकी एससी एसटी के लिए कोई चार्जेस नहीं है, फीमेल के लिए कोई चार्जेस नहीं है, ठीक है। आपकी एज एटीन ईयर्स मिनिमम होनी चाहिए और मैक्सिमम एज ट्वेंटी एट ईयर्स होनी चाहिए। इसके साथ साथ में लगभग one thousand four hundred fifty eight post है, जिसमें head constable जो है वो वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फिफ्टीन है और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो है जिसको एस आई ए एस आई कहते हैं वो वन फोर्टी थ्री सीट्स है, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों आपको इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा चाहिए, टेन प्लस टू आपको चाहिए होने चाहिए। इसके डिक्टेशन आपका टेन मिनट में होना चाहिए, एट्टी वर्ड्स पर मिनट। इसके साथ साथ ट्रांसक्रिप्शन होने चाहिए ट्वेंटी फिफ्टी मिनट्स इंग्लिश और सिक्सटी फाइव हिंदी का। इसके साथ साथ ये चीज़ें आपका क्वालिफिकेशन चाहिए दोस्तों। अगर दोस्तों इसको अगर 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 आप सीट वाइज देखेंगे तो यूआर के लिए फिफ्टी एट सीट्स हैं असिस्टेंट सर्विस इंस्पेक्टर का, और फाइव थर्टी एट जो है वो head constable के लिए है, ई डब्ल्यू एस के लिए फोर्टीन, वन थर्टी एट और एस सी एस टी के लिए अलेवन, ट्वेंटी वन, अलेवन और वन ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी नाइन, ठीक है। इसमें हाइट भी मेंशन है जो कि हम मैंने बता ही रखा आपको। दोस्तों अगला जो पोस्ट इसमें निकल कर आ रहा है वो आपका है INTELLIGENCE BUREAU, जिसको हम एम आई बी कहते हैं। ये एम एच ए का पोस्ट होता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का, ठीक है। इसमें इसका जो एप्लीकेशन स्टार्ट है वो ट्वेंटी एट से स्टार्ट होने वाला है जनवरी को, और इसे सेवनटीन फेब तक ये आपको अप्लाई करना है। इसकी जो फ़ी है, एप्लीकेशन फ़ी, वो फोर हंड्रेड फिफ्टी है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, एस सी एस टी के लिए फिफ्टी रुपीज़ है और फीमेल ऑल कैटेगरीज के लिए फिफ्टी रुपीज़ का फ़ी है, इसका फ़ी है, ठीक है। इसमें जो मिनिमम एज है वो एटीन ईयर्स है और maximum age twenty five years according to M T S post. Twenty seven years security executive के लिए है। इसमें दोस्तों टोटल सीट जो है वो five hundred, one thousand five hundred twenty five है असिस्टेंट सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव के लिए, ठीक है। इसके लिए क्वालिफिकेशन दोस्तों टेंथ है, मैट्रिक है और डोमिसाइल होना चाहिए आपका, जो भी आप जो जोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, मतलब वहाँ का आप निवासी होने चाहिए, लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। इसके साथ साथ आप देखेंगे ध्यान से तो आईबी में मल्टीटास्किंग जो है उसमें आपका सिक्सटी एट यूआर के लिए है, फिफ्टीन ई डब्ल्यू एस के लिए है, थर्टी फाइव ओबीसी के लिए है और सिक्सटीन एस टी के लिए, मतलब ठीक है, अच्छा खासा पोस्ट कह सकते हैं है काइंड ऑफ। तो दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन थी जो आपको देनी थी, ज़रूर अप्लाई कीजिए। और हाँ, इसके लिए आपको चाहिए क्या क्या चीज़ें, तो आपके पास होना चाहिए, इसके लिए आपका आईडी प्रूफ होना चाहिए, आधार कार्ड वगैरह काम चल जाएगा। इसके साथ साथ आपका फ़ोटो सिग्नेचर होना चाहिए जो अपलोड करेंगे आप। और एप्लीकेशन सबमिट से करने से पहले आपको सब कुछ चेक करना है ध्यान से कि आपको कोई मिस्टेक तो नहीं है, जो भी आपके फॉर्म में जो भी डिटेल्स है उसके अकॉर्डिंग आपका फॉर्म होना चाहिए। तो दोस्तों ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको ढेर सारी शुभकामनाएं आपके एग्जाम के लिए। Thank you so much for watching. Please channel को जरूर विजिट कीजिए। Thank you so much for watching.